Magadh university 2018-21 part two exam form. जी हाँ दोस्तों, पार्ट टू एग्जाम फॉर्म कल से शुरू होगा, सभी स्टूडेंट्स को पता है 19 तारीख से शुरू हो रहा है। लेकिन दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट्स ये सवाल कर रहे हैं कि सर पार्ट वन पेंडिंग वाला रिजल्ट कब जारी होगा, और ये भी सवाल कर रहे हैं कि सर परीक्षा कब से शुरू होगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको सभी जानकारी पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे, ठीक है। वीडियो को पूरा अंत तक देखें, सभी स्टूडेंट्स वीडियो को थोड़ा सा भी आगे पीछे भगा कर ना देखें। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि Exam फॉर्म कल से शुरू होगा और Exam फॉर्म भरने में कोई भी स्टूडेंट्स गलती ना करें। ध्यान से सुन लीजिए, गलती ना करें, ठीक है। अगर आप लोग गलती कर देते हैं, मान लीजिए कई बार गलतियां ऐसी हो जाती है कि Exam फॉर्म का जब ऑनलाइन अपडेट होता है, यानी ऑनलाइन जब स्टार्ट होता है भरने के लिए, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स जल्दी जल्दी भरते हैं। जल्दी जल्दी भरने में कभी डेट ऑफ बर्थ गलती भर देते हैं, कभी नाम गलती भर देते हैं, कभी कुछ गलती भर देते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स कई गलतियां कर जाते हैं, लेकिन आपको गलती नहीं करना है। Exam फॉर्म आप लोगों का 31 अगस्त तक, सॉरी दोस्तों 31 जुलाई तक जो है आप लोगों का भरा जाएगा, यानी इस महीने के लास्ट लास्ट डेट यानी 31 तारीख तक भरा जाएगा। तो आपको जल्दबाजी नहीं करनी है, घबराना नहीं है, आराम से Exam फॉर्म भरना है। अगर Exam फॉर्म आपको भरने में दिक्कत आ रही है, किसी भी तरह का कोई समस्या आ रहा है अगर, तो आप लोग जाकर ऑनलाइन यानी किसी भी दुकान पर साइबर कैफ के माध्यम से भरवा सकते हैं, ठीक है। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब दोस्तों मैं कुछ अपडेट बता देता हूं। जैसे कि मैंने आप लोगों को डॉक्यूमेंट तो पिछली वीडियो में मैंने बता दिया था, अगर आपने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखे हैं तो जाकर आप लोग देख लीजिए, इसी चैनल पर Maurya Guru Academy पर पिछली वीडियो देखने को मिल जाएगा, ठीक है। दोस्तों हमारे चैनल पर मगध यूनिवर्सिटी से जुड़ी पूरी अपडेट दी जाती है, किसी भी तरह का कोई भी इंफॉर्मेशन मिस नहीं होगा। आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन नहीं हुए हैं तो टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम ग्रुप का, ठीक है। दोस्तों मगध यूनिवर्सिटी से जुड़ी पूरी आप लोगों को न्यू नोटिफिकेशन टेलीग्राम ग्रुप में डाला जाता है, तो टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, ये यदि अगर आप चैनल पर न्यू यूजर हो तो Subscribe कर लो, नीचे लाल कलर का Subscribe का ऑप्शन दिख रहा होगा, क्लिक कर दो, और बगल में घंटे का ऑप्शन उसको भी दबा दो कि आने वाली जब भी वीडियो में डालूँ मगध यूनिवर्सिटी से रिलेटेड सबसे पहले आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों मैं आपको बता बताना चाहूँगा कि परीक्षा जो है पंद्रह अगस्त से शुरू हो जाएगा। जी हाँ, परीक्षा जो है पंद्रह अगस्त से आप लोगों का स्टार्ट हो जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स सवाल कर रहे हैं कि सर पंद्रह अगस्त से परीक्षा कैसे हो सकता है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि परीक्षा नियंत्रक भृगुनाथ सिंह, यानी जी जी हाँ दोस्तों, डॉक्टर भृगुनाथ सिंह परीक्षा नियंत्रक है जो एमयू यानी मगध यूनिवर्सिटी के, उन्होंने ये साफ तौर पर बताया था कि परीक्षा को लेकर पूरी तैयारियां कर ली गई है।
सेंटर जो है तैयार कर लिया गया है पूरी तरह से, यानी अब जो है आप लोगों का परीक्षा फॉर्म जैसे ही समाप्त होगा उसके बाद परीक्षा की रूटीन जारी कर दी जाएगी तुरंत। तो आप लोगों को मालूम होगा, ये खबर आप लोगों ने, आप लोगों को आज से ठीक मैंने पंद्रह दिन पहले बताया था, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है भूल जाते हैं कि आप लोगों को कोई मैंने अपडेट भी बताया था, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स को याद नहीं है। लेकिन मैं फिर भी बताना चाहूँगा कि परीक्षा जो है आप लोगों का परीक्षा फॉर्म इकतीस तारीख के बीतने के बाद पंद्रह अगस्त के बाद जो है आप लोगों का परीक्षा हो, स्टार्ट हो जाएगा और रूटीन उसकी जारी कर दी जाएगी। मैं आपको चैनल पर, इसी चैनल पर वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा परीक्षा से रिलेटेड। तो दोस्तों ये तो आप लोगों की फाइनल हो गई, परीक्षा पंद्रह अगस्त के बाद जो है अगले महीने ही जारी होगा और अगले महीने ही परीक्षा आप लोगों का लिया जाएगा, क्योंकि सेंटर पूरी तरह से तैयार कर लिया गया है, सिर्फ परीक्षा लेना है परीक्षा फॉर्म बीतने के बाद, ठीक है। अब बात कर लेते हैं उन स्टूडेंट्स का जो पेंडिंग रिजल्ट को लेकर सवाल कर रहे हैं कि सर पेंडिंग वाला रिजल्ट जो है पार्ट वन का अभी तक नहीं जारी हुआ है और हम कैसे परीक्षा फॉर्म भरें। दोस्तों पेंडिंग रिजल्ट से कोई लेना देना नहीं है। अगर जिन छात्रों का पेंडिंग में रिजल्ट चला गया है और पेंडिंग में अब आप लोगों का रिजल्ट शो नहीं हो रहा है तो उससे कोई लेना देना नहीं है। आप यही जानना चाहते हो कि आपका टोटल मार्क्स कितना है, ठीक है, आप यही जानना चाहते हो ना, बिल्कुल सही बात है। आप लोग अपने कॉलेज जाइए और कॉलेज के हेड अधिकारी से बात करिए। आप लोगों को इस एक बार नहीं, मैं कई वीडियो में एक ही बात कह चुका हूं कि आप जितने भी पेंडिंग वाले स्टूडेंट्स हैं जिनका रिजल्ट पेंडिंग में चला गया है, परीक्षा फॉर्म को लेकर स्टूडेंट सवाल कर रहे हैं कि परीक्षा फॉर्म कैसे भरें, तो आप लोग अपने अपने कॉलेज जाइए, कॉलेज जाइए और कॉलेज से संपर्क करिए, हेड अधिकारी से बोलिए कि सर हमारा परीक्षा फॉर्म भरा जा रहा है, आखिर हम पेंडिंग में रिजल्ट चला गया है, रिजल्ट हमारा जो है शो नहीं कर रहा है, तो हम कैसे परीक्षा फॉर्म भरें। वो आपको पूरी समस्या का समाधान करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आपकी पूरी समस्या का समाधान कॉलेज के हेड अधिकारी करेंगे। आप लोग कॉलेज जाके पूछताछ करिए, ठीक है। कल को मंडे को कॉलेज जा सकते हैं, कॉलेज आसानी से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। कल मंडे है, कल आप कॉलेज जाकर बातचीत कर लीजिए, कल को कॉलेज खुलेगा और आप लोग जा सकते हैं, ठीक है, सभी स्टूडेंट्स पेंडिंग वाले। लेकिन हाँ, बात कर लेते हैं वही पेंडिंग वाले रिजल्ट की, तो अभी पेंडिंग रिजल्ट को लेकर कोई न्यू नोटिस जारी नहीं हुआ है, पेंडिंग रिजल्ट अभी जारी नहीं किया गया है। जैसे जारी होगा मैं सबसे पहले वीडियो बनाकर आपको बता दूंगा। दोस्तों परीक्षा तो मैंने जैसे आपको बता दिया कि 15 अगस्त के बाद होगा, Exam फॉर्म आपको सही से भरना है, कल को शुरू होगा, मैं वीडियो लेकर आऊँगा कल को Exam फॉर्म कैसे भरना है मैं बता दूंगा, ठीक है। अब वही मैं आप लोगों को ये भी बता दिया हूँ दोस्तों, आप लोगों को मैंने सारी जानकारी दे दी है। दोस्तों अब हम वीडियो को यहीं से समाप्त करेंगे, नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे बहुत जल्द। देखिए दोस्तों, आप लोगों को चैनल को Subscribe कर लेना है न्यू यूजर हो तो, और इस वीडियो को सभी दोस्तों के पास शेयर कर देना है, जितने भी ऑल स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है। एक एक स्टूडेंट्स को वीडियो को शेयर करिए, सभी छात्रों को मालूम चलना चाहिए परीक्षा फॉर्म कल से स्टार्ट है आप लोगों का। अठारह इक्कीस Part -2 जितने भी छात्र Part -2 परीक्षा फॉर्म भरना चाहते हैं, बाद में कोई गलतियाँ नहीं होनी चाहिए। जो स्टूडेंट्स छूटे हुए स्टूडेंट्स हैं जिनका एडमिशन नहीं हुआ है, रजिस्ट्रेशन किसी भी तरह का एडमिशन नहीं हुआ है, स्टूडेंट्स का पेंडिंग में चला गया रिजल्ट, आप लोग कॉलेज से जाकर संपर्क करिए, कॉलेज में आपको पूरी सोल्यूशन दी जाएगी, ठीक है। पूरी समस्या का समाधान कॉलेज में आपको मिल जाएगा। आप कॉलेज कल को जा सकते हैं सभी स्टूडेंट्स। दोस्तों एक एक स्टूडेंट्स को वीडियो को शेयर करिए अपने फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर, टेलीग्राम पर, बहुत सारे एप्लीकेशन, आप जो भी एप्लीकेशन चलाते हैं आप उस एप्लीकेशन में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। सभी स्टूडेंट्स को बताइए हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन होने के लिए। चलिए दोस्तों, हम वीडियो को यहीं से समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे बहुत जल्द, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय वंदे मातरम।